नमस्कार, इस वक्त राजस्थान लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ी खबर आ रही है। जानेंगे फलौदी सट्टा बाजार के अनुसार राजस्थान में भाजपा की सीट कितनी आ सकती है, साथ ही इस बार कांग्रेस भी अपना खाता खोलने में सक्षम रहेगी। यानी इस बार काफी Sattabajar में भारी उथल पुथल सियासी सरगर्मी बढ़ी हुई है। राजस्थान का लोकसभा चुनाव दो चरणों में हो चुका है। मतदान के बाद ही देश के प्रमुख Sattabajar यानी Phalodi Satta Bazar में भी काफी उथल पुथला मची नजर आ रही है। राजस्थान लोकसभा चुनाव संपन्न होने के बाद यानी राजस्थान की सभी 25 सीटों पर जीत हासिल करके हैट्रिक के इंतजार में बीजेपी बैठी है। इस बार जानेंगे इस बार है जो कांग्रेस कितनी सीट निकालने में कामयाब रहेगी और साथ ही यानी इंडिया गठबंधन दलों के प्रत्याशी ने भी मजबूती से चुनाव लड़ा है, जिसके चलते इस बार कहीं ना कहीं कांग्रेस का भी खाता खुलने की उम्मीद है और कई सीटों पर मुकाबला फंसता हुआ नजर आ रहा है। एक एक सीट के बारे में, कांटे की टक्कर के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। देश के प्रमुख Phalodi Satta Bazar में भी उथल पुथल नजर आ रही है। मतदान के पहले और उसके बाद के भाव में काफी कुछ अंतर आ चुका। Sattabajar की माने तो जोधपुर लोकसभा सीट, बाड़मेर लोकसभा सीट, टोंक, सवाई माधोपुर, नागौर, कोटा, चूरू लोकसभा सीट पर मुकाबला फंसता हुआ नजर आ रहा है। कहीं न कहीं यहाँ कांटे की टक्कर बताई जा रही है। लेकिन चूरू वह की बात करें तो चूरू राहुल कस्वां जहां कांग्रेस मजबूत उम्मीदवार है और यहां पर हाथ जीत का अंतर काफी कम रहेगा Phalodi Satta Bazar के अनुसार। हालांकि अभी फिलहाल मौजूदा समय में यानी राहुल कस्वां काफी मजबूत स्तर के नेता माने जाते हैं। इसी के अलावा बाड़मेर की बात करें तो बाड़मेर में बीजेपी काफी कमजोर है, जिसके चलते आपको बता दें उम्मेदाराम बेनीवाल निर्दलीय प्रत्याशी यानी रविंद्र सिंह भाटी दोनों के बीच काफी कुछ टक्कर बताई जा रही है। साथ ही साथ जोधपुर में भी टक्कर का माहौल है। टोंक सवाई माधोपुर में भी पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है। इसी के अलावा नागौर की बात करें तो यहाँ पर भी मुकाबला काफी दिलचस्प बना हुआ है, क्योंकि भाजपा से ज्योति मिर्धा और यहाँ इंडिया गठबंधन के तहत आरएलपी प्रत्याशी और कांग्रेस संयुक्त प्रत्याशी हनुमान बेनीवाल गठबंधन के तहत यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं। कहीं न कहीं हनुमान बेनीवाल भी क्योंकि यहाँ लोकल मुद्दों के साथ साथ काफ़ी मजबूत स्थिति के नेता माने जा रहे हैं, इसके चलते कहीं ना कहीं बीजेपी को इस बार राजस्थान में बुरा हाल होने की संभावना है। आपको बता दें केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत संसदीय क्षेत्र जोधपुर बीजेपी का भाव है अभी 25 से 30 पैसे है और कांग्रेस का भाव 3 से 4 रुपए है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं जोधपुर में यानी बीजेपी मजबूत है और शेखावत अभी काफ़ी आगे है कांग्रेस प्रत्याशी से।
जबकि टोंक सवाई माधोपुर बीजेपी प्रत्याशी हरीश मीणा कांग्रेस के उम्मीदवार सुखविंदर जैनपुरिया पर एक एक रुपए का भाव चल रहा है, यानी दोनों का माहौल बराबर है, कांटे की टक्कर है एकदम वही। बाड़मेर हॉट सीट में क्या मोल है, क्योंकि इधर देश की सबसे हॉट सीट में ऐसे एक बाड़मेर जैसलमेर बालोतरा लोकसभा सीट की बात करें तो बीजेपी प्रत्याशी कैलाश चौधरी पर भाव यानी तीन से चार रुपए का भाव चल रहा है, जबकि कांग्रेस के उम्मीदवार यानी उमेदाराम बेनीवाल है जो पिचपन से पैंसठ पैसे और निर्दलीय प्रत्याशी रविंद्र सिंह भाटी डेढ़ रुपए का भाव चल रहा है। तो इस भावों से आपको बता दें जिनका भाव काफ़ी कम रहता है वो एक नंबर यानी मजबूत स्तर के नेता माने जाते हैं। तो यहाँ पर उमेदाराम बेनीवाल है काफ़ी मजबूत स्थिति में है और यहाँ जीत के दावेदार। साथ ही बता दें नागौर की बात करें तो नागौर से आरएलपी संयोजक हनुमान बेनीवाल के सत्तर से अस्सी पैसे भाव चल रहा है, जबकि बीजेपी कैंडिडेट ज्योति मिर्धा की बात करें तो यहाँ सवा रुपये का भाव है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हनुमान बेनीवाल भी काफ़ी नागौर से मजबूत है। ऐसे में कोटा बूंदी बीजेपी प्रत्याशी ओम बिरला है साठ से सत्तर पैसे है। चित्तौड़गढ़ से बीजेपी उम्मीदवार सीपी जोशी पर अस्सी पैसे के भाव है। साथ ही बीकानेर की बात करें तो बीकानेर प्रत्याशी अर्जुन राम मेघवाल पर 25 पैसे का भाव है। यहाँ पर बीकानेर से भी बीजेपी है जो मजबूत मानी जा रही है, जबकि चूरू को लेकर सट्टोरियों ने कुछ भी कह पाने की स्थिति में नहीं है फिलहाल तो, और एकदम बिल्कुल बराबर कांटे की टक्कर मानी जा रही है। हालांकि बीजेपी के देवेंद्र झाझड़िया और कांग्रेस के राहुल कस्वां के लिए अभी फिलहाल यानी बराबर भाव चल रहे हैं। आपको बता दें खास बात यह है कि फलोदी है या बीकानेर, यहाँ के सटोरियों देश ही नहीं बल्कि दुनिया की राजनीतिक खेल की गतिविधियां बारिश जैसों पर अनुमान अपनी नज़र रखते हैं। ऐसे मामलों पर सट्टा लगता है, कहा भी यह जा सकता है। यहाँ का आकलन है बिल्कुल सटीक होता है। इस कारण फलोदी का सट्टा बाजार देश और दुनिया में अपना एक अलग स्थान रखता है। पिछले 500 साल से फलौदी सट्टा बाजार चल रहा है। सट्टेबाज गांव-गांव जाकर सर्वे करते हैं ताकि वहां की जमीनी हकीकत की स्थिति का पता लगा सके। और राजस्थान की लोकसभा चुनाव यानी अपडेट देने के लिए आप हम जुड़े। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको भी आगे फलौदी सट्टा बाजार के बारे में हर अपडेट दी जाएगी।